Everyone welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your intimate relation with your spouse. तो आपका spouse के साथ किस तरीके का जो है वो प्राइवेट तरीके का RELATIONSHIP रहेगा। ये एक 18 प्लस reading है, अगर आप 18 प्लस नहीं है तो आप इस reading को ना देखें। यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप लॉयल्टी से चूज कर सकते हैं, उसी तरीके से आप जो है वो बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर टू को आप ट्रू love से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन अगर आपने लॉयल्टी को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपका Intimate तरीके का RELATIONSHIP किस तरीके का रहे। यहाँ पे nine of swords, Libra, Aquarius, Gemini की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जजमेंट, स्कॉर्पियो एनर्जी है। नेक्स्ट है six of wands, two of pentacles, अभी बताती हूँ, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है king of cups, Cancer, Pisces, Scorpio की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए द मून, नेक्स्ट है the fool, page of pentacles, four of wands और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए थ्री ऑफ कप्स। ओके, तो यहाँ पे जो है चाहे आप मेल हो चाहे फीमेल, अपने जेंडर से रेजोनेट करना, किस तरीके की चीज़ आप कर रहे हो यहाँ पे या सोचना चाहते हो, तो वो चीज़ है। आपके desires जो है, पहले मैं एक्स्ट्रा मैसेजेस दे रही हूँ, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ पे जो आपके desires है वो पूरी तरीके से फुलफिल होंगे, मैंने desires कहा है, और यहाँ पे जो इमोशंस है वो बाद में आएंगे, पहले desires आएंगे, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ है। अब आता है पहला कार्ड है यहाँ पे नाइन ऑफ सॉर्ड्स है। नाइन ऑफ सॉर्ड्स जो है वो यूजुअली एंजाइटी को या इस तरीके की चीज़ को दिखाता है। तो यहाँ पे जो है आप लोग सोओगे नहीं, ठीक है। तो समझ जाओगे रात में जो है आपका जो पर्टिकुलर टाइम पीरियड है तो वो जो है आपका उसी तरीके से चलेगा और काफ़ी लंबा जो है रोल प्ले या इस तरीके की चीज़ यहाँ पे करना चाहोगे। Intimate जो है वो रोल प्ले आप दोनों के बीच में रहेगा। आप दोनों ही जो है वो एक रिवीलिंग तरीके के क्लोथ्स पहनना पसंद करोगे और उसको जो है रिवील करना या एक दूसरे को जो है इस तरीके की फील करवाना या उसको अनड्रेस करना, इस तरीके की चीज़ रहेगी। और वहाँ पे जो है आसपास पेट भी हो सकता है, तो हो सकता है वो थोड़ा सा आपको इरिटेट भी करे, या इरिटेट, आ, कहना सही नहीं होगा, लेकिन थोड़ा सा आपको ऑकवर्ड लगेगा कि पेट देख रहा है, तो उस जगह भी, भी जो है आप कर्टन कर दोगे या कुछ इस तरीके की चीज़ आप कर दोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जो है जजमेंट आया है, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स आया है। तो जजमेंट जो है वो स्कॉर्पियो एनर्जी को है। यहाँ पे इंटेंस love मेकिंग होगी जिसमें आप दोनों ही जो है वो टायर्ड भी फील करोगे, love भी फील करोगे। इंटेंस तरीके का जो है आप दोनों को पसीना भी बहुत ज़्यादा आएगा, आप लोग, अ, थोड़ा सा जो है वो रफ तरीके की चीज़ भी इरिटेट शुरू करना पसंद करोगे और दोनों की कंसेंट जो है वो यहाँ पे रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है। एक सक्सेस की तरीके से जो है आप दोनों को ऐसा फील होगा कि आप लोग जो है एक अच्छा, अ, एक टाइम जो है वो स्पेंड कर रहे हो या इस तरीके की एनर्जी है यहाँ पर। और आप दोनों को ये लगेगा कि एक जो बैक का या हिप्स एरिया है उसको जो है ग्रैब करना और दोनों ही करेंगे। तो यहाँ पे इंटेंस तरीके की ये चीज़ होगी कि आप एक दूसरे को अपनी तरफ जो है वो खींचना पसंद करोगे, मतलब थोड़ा क्लोजनेस जो है वो यहाँ पर रहेगी। और ये नहीं है कि कोई चोट लगे या इस तरीके की चीज़, लेकिन एक दूसरे से जो है वो दूर होना पसंद नहीं करोगे। यहाँ पे ये चीज़ है कि एक पर्सन जो है वो लैप पे बैठा है और एक दूसरा जो है वो जैसे भी है डोमिनेंट सबनेसेस जो भी आप किस तरीके से भी करना चाहो ये आपके ऊपर है। तो वो जो है आपको बहुत क्लोजली जो है वो देखना चाहेंगे, डीपली किस करना, आइज़ पे, आईब्रोज पे, नोज़ पे, हर तरीके से किसेस करना, अपर बॉडी पार्ट पे किसेस करना, थोड़ी सी सकिंग करना, उस चीज़ को जो है फील करना, थोड़ा लिकिंग करना, वहाँ पे क्रीम लगाना, चॉकलेट्स को जो है वो यूज़ करना या क्रीम को यूज़ करना, उसको लिकिंग करना, इस तरीके की चीज़ें जो अराउजल फील करवा पाए और आप लोग प्लेजरेबल मोमेंट फ्री कर पाओ। बाकी तो हम मैसेजेस में देखेंगे ही। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स है, किंग ऑफ कप्स है। यहाँ पे जो है इमोशंस जो है वो इन्वॉल्व होंगे और आप दोनों के इमोशंस जो है वो एज इट इज़ यहाँ पे एग्जिस्ट करेंगे। यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स जो मैंने कहा है कि आप दोनों जो है एक बारी बारी अपॉर्चुनिटी के हिसाब से, या जैसे कह सकते हैं कि रोल इस समय ये, इस समय ये, तो जो भी आपके desires हैं, जो मैं यहाँ नहीं बोल सकती हूँ, यूट्यूब की गाइडलाइंस है, बट वो चीज़ जो है वो यहाँ पे एग्जिस्ट करेगी, चाहे वो लिकिंग से रिलेटेड हो, चाहे वो डाउन जाना हो, कुछ इस तरीके की चीज़ें हैं, तो वो चीज़ जो है वो यहाँ पे एग्जिस्ट करेगी। नेक्स्ट आ रहा है तो मून का कार्ड है, तो मून जो है वो कई बार फियर को भी दिखाता है। तो शुरुआती समय में जो है आप थोड़े से कंसर्न हो सकते हो कि आप कैसे दिख रहे हो, कैसे नहीं दिख रहे हो, इनसिक्योर हो बॉडी को लेकर, लेकिन धीरे धीरे जो है वो आपको ट्रस्ट जो है वो इस तरीके का करवा देंगे कि आप दोनों को मतलब जो इनसिक्योरिटी है वो चीज़ ना रहे और आप दोनों ही जो है वो एक दूसरे को अच्छी तरीके से प्लेजरेबल फील करवा पाओगे। यहाँ पे ये चीज़ है कि आ, जैसे मैंने कहा कि लैप पे बैठकर जो है वो इस तरीके से जो है वो किसिंग करना या अपर बॉडी पार्ट को किस करना या सक करना, इस तरीके की चीज़ है और दोनों के लिए वो एग्जिस्ट करती है जिस भी तरीके से आप दोनों को प्लेजरेबल मोमेंट फील हो। तो इस तरीके की यहाँ पे चीज़ है। और हो सकता है यहाँ पे जो है आप लोग ये भी कहो कि आज का दिन है या जो भी चीज़ है या कोई स्पेसिफिक चीज़ जो है वो आप दोनों को पसंद आए या एक जो स्पेसिफिक टैटू जो है वो आप दोनों जो है एक ही जगह पे बनवाना चाहो, तो कुछ इस तरीके की भी आप दोनों की कॉन्वर्जेशन जो है वो यहाँ पे मुझे लग रही है। Intimate RELATIONSHIP जो है वो बहुत ज़्यादा प्राइवेट तरीके की चीज़ होती है जो आ, महसूस तो आप करोगे, उसको डीपली फील भी करोगे और आपकी जो है दिल की धड़कन जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। और जैसे मैंने कहा कि सकिंग या लिकिंग की एनर्जी यहाँ पे ज़्यादा है और दोनों ही एक दूसरे को करोगे, तो जो चीज़ आपको पसंद है आप लोग वो चीज़ करना पसंद करोगे और तब से जो है आपका RELATIONSHIP जो है वो बहुत ज़्यादा गहरा हो जाएगा और आप लोग जो है वो आगे बढ़ोगे। नेक्स्ट आ रहा है फूल का कार्ड आया है, पेज ऑफ पेंटिकल्स आया है, न्यू अपॉर्चुनिटी को या न्यू कभी-कभी जो है वो न्यूली मैरिड हो या ये है कि आप तरीका ढूंढते रहोगे कि इस तरीके की चीज़ हो जाए। तो कभी-कभी जो है वो अल्कोहल लेना या नॉन अल्कोहलिक ड्रिंक भी लेना और उस चीज़ को जो है एक दूसरे के साथ खेलना या कुछ ऐसी गेम्स खेलना जिसमें जो है थोड़ा सा जो है वो डर्टी टॉकिंग हो या इस तरीके का जो आ, कह सकते हैं एडवेंचरस तरीके के गेम्स खेलना जिसमें जो अनड्रेस होना है, तो कुछ इस तरीके की चीज़ भी आप दोनों की रहेगी और आप बहुत अच्छी तरीके से इस चीज़ को टाइम को स्पेंड करोगे। नेक्स्ट आ रहा फोर ऑफ वॉन्ड्स है, सेलिब्रेशन को दिखाता है। सेलिब्रेशन जो है फिजिकल तरीके का रहेगा ही रहेगा, प्लस जो है वो डिफरेंट तरीके की पोजीशंस को यूज़ करना, नेचर में जो है वो स्विंग के ऊपर जो है वो एक दूसरे को फील करवाना या प्लेजरेबल फील करवाना, इस तरीके की चीज़ रहेगी। राउंड्स टू राउंड्स जो है वो चलना, ये चीज़ रहेगी आप दोनों के बीच में। और नेक्स्ट आ रहा थ्री ऑफ कप्स है। सेलिब्रेशन बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, पार्टी टाइप से, मतलब पार्टी में कोई और नहीं है, आप दोनों ही है, लेकिन वो आपके लिए पार्टी है। तो पीछे जो है वो रोमांटिक सॉन्ग चल रहे हैं, कुछ जो है वो वहाँ पे परफ्यूम है या कुछ स्मेल है, रूम फ्रेशनर की एक हल्की भीनी खुशबू है, वहाँ पे हल्का जो है वो रोमांटिक तरीके का माहौल बना रखा है। वो जो है किसिंग करेंगे बट प्लस जो है वो आ, बाइट करेंगे, तो इस तरीके की चीज़ें आप भी करोगे। तो दोनों की यहाँ पे ये एनर्जी है। थोड़ा सा एग्रेसिव तरीके की भी चीज़ें यहाँ पर रहेंगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई एक दूसरे को चोट पहुँचा रहा है, उस तरीके की यहाँ पे चीज़ रहेगी, एग्रेसिवनेस रहेगी, हर तरीके के टच या किसेस जो है वो यहाँ पे रहेंगे, तो कोई बॉडी पार्ट जो है वो छूटेगा नहीं आप दोनों के ही बीच में। और ऐसी चीज़ भी नहीं है कि यहाँ पे कोई शाइनेस है या वो चीज़ है, एक्सेप्टेंस है पूरी तरीके से और इस चीज़ की खुशी भी एग्जिस्ट यहाँ पे करती है। और यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि बाइटिंग है या फिर वो चीज़ है, तो जो टैटू बनेगा वो जो है एक बहुत ही स्पेसिफिक जगह पे या वीक स्पॉट्स हो सकते हैं आप दोनों के ही, और आपको जो है वहीं पे स्पेसिफिक चीज़ चाहिए जिसका एक मीनिंग होगा, जो आप दोनों के लिए मीनिंगफुल होगा, किसी और के लिए नहीं, और वो जो है वो आप लोग बनवाना पसंद करोगे। तो ऐसी एनर्जी है और इस तरीके का रिलेशनशिप आपका रहेगा। अब देख लेते हैं desires मैसेजेस में किस तरीके के हैं। I want to tell you so softly in your ear about how much I love you when I'm climaxing. Next आ रहा है kissing you is fun my love, तो किसिंग करना उनके लिए अच्छा रहेगा। नेक्स्ट आ रहा है seduction improves my performance. Next आ रहा है sexuality, your sexuality is irresistible, तो वो ऐसा सोचते हैं आपके लिए। नेक्स्ट आ रहा है स्ट्रॉबेरीज एंड क्रीम, जो मैंने कहा था कि अपर बॉडी पार्ट पे इस चीज़ को यूज़ करना। नेक्स्ट आ रहा है I can't catch my breath, your love is too intense, you fill my love tank, scratches on the back, तो बहुत मैंने कहा था एग्रेसिव तरीके की चीज़ होगी, वो होगा। नेक्स्ट आ रहा है strength up against the wall, powerful passion all night long. Next आ रहा है sexting, show me when you wanted, tell me what you like. Next आ रहा है grabbing, hold on a tight, it's gonna be rough ride. Next आ रहा है यहाँ पे थ्रस्टिंग, तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी रहेगी और आप दोनों के बीच में जो है वो फ्लर्टेशन भी रहेगी, वो एडल्ट तरीके की फ्लर्टेशन रहेगी और आप दोनों इस चीज़ को इंजॉय भी करोगे। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स।
यहाँ पे शेल आई है तो कैंसर एनर्जी है, यहाँ पे जो है वो एक गिफ्ट जो है वो आपको दिया जाएगा, जो भी स्पेसिफिक चीज़ हो। और यहाँ पे जो है वो आउल विद की आई है तो यहाँ पे समझदारी भी है, विजडम है, ऐसा नहीं है कि बेवकूफ़ी वाली जो है एनर्जी यहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है, दोनों समझदार हो। चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग आप दोनों के लिए। The great gig in the sky Pink Floyd का आप देख सकते हैं और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए मिस you rolling stone का। तो इस तरीके के गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की feelings जो है वो आपके लिए फील करेंगे। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने ट्रू love को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपका Intimate RELATIONSHIP किस तरीके का रहेगा। लवर्स, जेमिनाई एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे queen of swords, Libra Aquarius Gemini की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे the wheel of fortune. Next आ रहा है जस्टिस, लीब्रा एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है eight of cups, okay. Next आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे king of swords, queen of swords और किंग ऑफ सॉर्ड्स दोनों आए हैं। नेक्स्ट आ रहा है eight of wands, Aries Leo Sagittarius है। काफ़ी वॉन्ड्स वाली एनर्जी आई है और एयर एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है मैजिशियन, जेमिनाई एनर्जी है और नेक्स्ट आ रहा है हायरोफेंट। तो यहाँ पे जो है टॉरस एनर्जी है। यहाँ पे जो है मुझे ऐसा लग रहा है चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, यहाँ पे वुमेन जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो बहुत ईजीली जो है वो किसी से एक्सेप्ट ही नहीं करती हैं, लेकिन यहाँ पे आपको वो एक्सेप्ट करेंगी। और आप जो उनकी कंजर्वेटिव साइड तो बाहर देखते ही हो, बट उनकी जो है वाइल्ड साइड भी देखोगे तो ऐसा नहीं है कि वो जो है डोमिनेट नहीं कर सकती, वो हर तरीके से आपको डोमिनेट कर पाएँगी फिजिकली भी। आपको जो है सिड्यूस करने में वो पूरी तरीके से माहिर होंगी, लेकिन उनका मन है तभी होगा, आप फोर्स नहीं उन्हें कर सकते। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी मुझे यहाँ पे महसूस हो रही है। आप लोगों का Intimate RELATIONSHIP जो है वो बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअल बेस पे होगा कि इंटेलेक्चुअली जो है वो आपको अराउजल फील करवा पाएँगे। उन्होंने आपको टच भी नहीं किया और आपको अराउजल जो है वो फील करवा दिया। तो इस तरीके की कॉन्वर्जेशन जो है वो आप दोनों के बीच में रहेगी। मुझे यहाँ पे ये लग रहा है कि आप लोग जो है कोई ना कोई ऐसी गेम खेल रहे हो, आ, किसी भी तरीके की फन गेम हो सकती है जिसका जो है पनिशमेंट जो है वो ये है कि आपको जो है आ, कुछ अनड्रेस करना है या कुछ इस तरीके की चीज़ है जो थोड़ी सी रिवीलिंग तरीके की हो, या कुछ क्वेश्चंस जो है वो आउट ऑफ द बेल्ट जो है या अंडर द बेल्ट जो है वो आप पूछना पसंद करोगे कि आ, ये चीज़ थी या ये चीज़ है या, या क्या आप प्रेफर करोगे। अब वो मैं बोल नहीं सकती क्योंकि यहाँ पे यूट्यूब के गाइडलाइंस बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ है वो हम desires जो है मैसेजेस में भी देखेंगे। लेकिन गेम इस तरीके की है कि वो जो है एक स्पेसिफिक जो है अबाउट एडल्ट एजुकेशन, वो चीज़ जो है वो आप क्या प्रेफर करते हो क्या नहीं प्रेफर करते हो, तो वो ऐसी भी जो है वो ये चीज़ रहेगी और फिर जो है आप लोग ट्राई करना पसंद करोगे, तो ऐसी एनर्जी भी है। यहाँ पे मुझे ऐसा भी लग रहा है आप लोग जो है जब गले मिलोगे या इस तरीके की चीज़ रहेगी तो आप दोनों के बीच में जो है एक कह सकते हैं कि जिस तरीके से जो है, हालाँकि ये सिर्फ एग्जाम्पल है, ऐसे करना नहीं है, ना ही ऐसा सोचना है, लेकिन जैसे जैसे होता है ना कि चंदन का जो पेड़ होता है उसके ऊपर सांप लिपटे होते हैं, ठीक है, वो उसकी स्मेल की वजह से होता है, तो कुछ इस तरीके की आपकी वो है। ये सिर्फ एग्जाम्पल दिया जा रहा है, इसमें किसी को पेड़ और सांप नहीं कहा जा रहा है, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ है कि आप दोनों का जो टचिंग वो चीज़ होगी वो इस तरीके की होगी कि अनसेपरेटेड है, वैसी एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जस्टिस का कार्ड है, तो जस्टिस जो है वो यही एनर्जी है कि स्ट्रिक्ट होंगे और फेयर है, बैलेंस्ड है, सब कुछ है, लीगल तरीके से सब कुछ सही है, तभी ये चीज़ हो पाएगी। और बहुत ज़्यादा इस चीज़ की इमोशंस के साथ एक अलाइनमेंट भी है, सिंक्रोनिसिटी भी है। ये नहीं है कि मन कहीं और है और शरीर कहीं और है। आजकल बहुत कुछ ही हो रहा है सोशल मीडिया पे, देख लेना <laughs> ठीक है, तो वो चीज़ यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। अब मैं नाम नहीं लूँगी किसी भी सेलिब्रिटी का, तो मैंने उन्हीं के लिए कहा है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एट ऑफ कप्स है, तो बहुत लंबे समय तक जो है जब भी आप लोग कडलिंग कर रहे हो या किसिंग कर रहे हो या इस तरीके से एक दूसरे के साथ हो, ब्लैंकेट में हो या जैसे भी हो, तो वो चीज़ भी जो है वो उसके बाद भी एक दूसरे से अलग नहीं होना चाहोगे। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है, आपके पास ज़्यादा अथॉरिटी रहेगी, ये पर्सन आपको प्लीज़ करना चाहेंगे और वो उनकी इच्छा है, क्योंकि आपका जो एक तरीके से प्रिविलेज है, अगर आप किसी के साथ इस तरीके से आ रहे हो तो ये एक प्रिविलेज की तरीके से है कि आप उनको अपनी लाइफ में इतना जगह दे रहे हो, अदरवाइज जो है वो आप किसी को अपनी लाइफ में जगह ही नहीं देते हो, तो आपका ये नेचर होगा। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ सॉर्ड्स है, तो ये भी ऐसे ही है बाहर, लेकिन इस समय पे, इस पर्टिकुलर मोमेंट पे वो जो है आपको प्लीज़ करना चाहते हैं पूरी तरीके से, जो है अपर बॉडी पार्ट हो गया, लोअर बॉडी पार्ट हो गया, एक दूसरे के लिए खेलना या उस चीज़ को जो है महसूस करवाना, टच फील करवाना या उस चीज़ को टच करना जो भी ईश्वर ने बायोलॉजिकल तरीके से दिया है, तो वो चीज़ जो है वो एक दूसरे के लिए प्लेजरेबल भी फील करवाएंगे, प्लस जो है वो एक इंटीमेसी भी आ जाएगी कि यहाँ पे भी जो है मैं इस चीज़ को देख सकता हूँ या ये चीज़ मैं कर सकता हूँ। और आफ्टर एक कह सकते हैं कि अगर कोई प्रॉब्लम भी है या कोई बीमारी भी है या कुछ भी है तो उसमें हेजिटेशन नहीं रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एट ऑफ वॉन्ड्स है, तो एट ऑफ वॉन्ड्स जो है वो यही एनर्जी है कि यहाँ पे आपको बातचीत करते हुए इंटेलेक्चुअल बेसिस पे जो है आपका अराउजल फील होगा, आप लोग फ्रूट्स खाओगे एक दूसरे के साथ, जो है वो अच्छे से गेम खेलोगे, या जो है एंटेंगलमेंट जो है वो आप दोनों के साथ होगी, बॉडी टू बॉडी टच होगा, जैसे मैंने कहा था कि पेड़ है चंदन का और उसके साथ जो है सांप लिपटे हुए हैं, तो कुछ उसी तरीके की सिचुएशन होगी, या पोजीशन होगी। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड है। मैजिशियन जो है वो मैनिफेस्टेशन को दिखाता है, प्लस जो आप चाहते हो वो चीज़ हो रही है, तो फिजिकल तरीके से जो भी आप दो एक दूसरे के साथ करना चाहते हो वो चीज़ यहाँ पे है, और आप लोग इस चीज़ को इंजॉयमेंट जो है वो क्रिएट करोगे, वो आपको कुछ कॉम्प्लीमेंट्स देंगे और वो जो है आपको भी कुछ, आप भी जो है उनको कुछ कॉम्प्लीमेंट्स दोगे कि ये जगह जो है वो आपकी है या कुछ भी इस तरीके की चीज़ है जो वो आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा प्राइवेट होगी और सेक्रेडनेस भी होगी। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे हायरोफेंट आया, तो हायरोफेंट जो है वो ये एनर्जी है कि यहाँ पे एक विजडम तो है ही, लेकिन ये एक प्रोटेक्टेड और सोश-, जो सोसाइटल या लीगली एक्सेप्टेड जो मतलब marriage है वो एक सोसाइटी, मैं बोल ही नहीं पा रही हूँ, सोशली और लीगली एक्सेप्टेड फिनोमेना है, ठीक है ना, कि शादी जो है वो इंसानों ने बनाई है, ईश्वर ने नहीं बनाई थी। तो वो चीज़ को जो है वो फॉलो भी कर रहे हैं, लेकिन उस पर एक खुशी भी होनी चाहिए, एक ज़िम्मेदारी है तो वो भी होनी चाहिए और वो चीज़ यहाँ पे एग्जिस्ट करती है। तो चलिए देखते हैं कुछ desires उनके आपके लिए। तो पहला आ रहा है यहाँ पे बाइट मार्क्स, नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए नरिशिंग ईच अदर, तो एक दूसरे के लिए इंपॉर्टेंस रखोगे। नेक्स्ट आ रहा है टेक द इनिशिएटिव डालेंगे, उनको बहुत अच्छा लगेगा कि आप इनिशिएटिव ले रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए stamina, let's try it all night from one day to another. Next आ रहा है you can destroy me with a single gaze. Next आ रहा है you are in my inappropriate thoughts. Next आ रहा है हाइडिंग माई इंटेंशंस। नेक्स्ट आ रहा है रोल प्ले। नेक्स्ट आ रहा है class, every piece of you is perfect, your hair, eyes, scent, all of you drives me wild. Next आ रहा है I love you specially when you are N A K E D. Next आ रहा है marrying you is the best decision I have ever made. और नेक्स्ट आ रहा है your satisfaction is my priority. तो वो चीज़ है कि प्लीजिंग एनर्जी यहाँ पर है। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पे जो है हार्ट है तो romanticfeelings इन्वॉल्व है, स्पिरिचुअल तरीके का यहाँ पे एक एनर्जी टू एनर्जी का आ, कह सकते हैं एक संचार जो है वो होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं कुछ love सॉन्ग आपके लिए। Do right woman do right man Aretha Franklin का, और नेक्स्ट आ रहा pull up to bumper Grace Jones का। तो इस तरीके के गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की feelings और एक्शंस आपके साथ करना चाहेंगे। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.